वो लड़की हमेशा मुझे किस करती रहती थी और ये बात मैं बर्दाश नहीं कर पुआ रहा था इसलिए मैंने सन्यास लेने का फैसला किया विजय एकादशी को आप सन्यास लेने बाले हैं बहुत खुशी की बात है ममी मेरा राम ब्रह्मचारी बनने जा रहा है विटा शादी के बाद तो ब्रह्मचारी बनना ही है ना अभी कुछ भी मत कहो तो मुझसे बाद में देख लेते हैं मैडम इसका बाप नहीं है ना लाड से पाला है अब हमेशा बोलती है बाप नहीं है बाप नहीं है गलत है सोसाइटी वाले क्या सोचेंगे मैडम तुम्हें इस्ट्रॉंग ट्रेट्मेंट देना पड़ेगा क्या करें क्या है रामयर में राम का दुश्मन रामण जो कि उनकी पहुंच से कई गोज़ दूर था क्रिश्न का शत्रू कंस था उनका सगा मामा जो कि उसी शहर में था पांडवों के शत्रू कौरव थे एक ही परिवार खून का रिष्टा और मेरा शत्रू मेरे साथ है आज मैं उसकी वज़ा से मरने जा रहा हूँ मैं अपनी वज़े से मर रहा हूँ इस बात को लेकि आप लोग को डाउट होगा अगर आपको फुल क्लाइटी चाहिए तो आपको मेरी लाइफ के बारे में A to Z पता चलना चाहिए मेरी जिन्दगी इसी थीएटर से शुरू हुई थी जिस दिन हेलो ब्रदर रिलीज हुई उसी दिन मैं भी धर्ती पर रिलीज हुआ मेरे डैडी ने ये सोच था कि ट्वेंस होंगे बट मेरी सोलो एंट्री पे मेरे डैड थोड़े डिप्रेशन में थे जैसे जैसे मैं बड़ा होता गया अपने डैड को किंफ्यूज करता गया मुझे प्रॉंख्षच सकूल नहीं जाना मैं नहीं जाओ अंगा स्कूल इस टीचर का बेटा होकर स्कूल नहीं जाएगा ठीक है चला टी वी देखते है अर्य स्कूल का टाइम हो रहा है अभी तो कह रहा था पेट में दर्द है अगर सीने में भी दर्द होता ना तो भी मैं चुट नहीं करता ए बी सीडी लिखने की उम्र में ए प्लस दी होल स्क्वेर लिख रहा है रियली टेल मी ए फॉर अमिताब बी फॉर गॉबी दियोल सी फॉर चिरंजी वी शकप डिस्मिस और तुम्हें जॉब से निकाला जा रहा है मेरे पिताजी की वज़े से जॉब मिली थी और बेटे की वज़े से चली गई खा डालने ही चाहिए डालने ही चाहिए मुझे तो चिकन चाहिए चिकन अरे चिकन दो ना उसे वेचारे मुर्गे को माल डाला बहुत गलत है माँ मुझे चिकन नहीं दाल चाहिए दाल दे दो न माँ क्या हुआ डॉक्टर साब कमाल हो गया आपका बेटा दो ब्रेन लेकर पैदा हुआ है मेरे बेटी के पास दो ब्रेन है याप क्या करें डॉक्टर साब मैं सही बोल रहा हूँ दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग पैदा हुए जपान में एक ऐसा था जिसका नाम था अकीरा कोसायो वास बॉन विद दू ब्रेन्स जिकार्ता में एक लड़की थी जिसका नाम था जिन ग्रेन हत्ता दो ब्रेन के साथ पैदा हुई थी रिसेंटली दिल्ली में दो इनसान पैदा हुए है दे बॉन विड्ट टू हार्ट्स दूसरा ब्रेन निकाल सकते हैं क्या डॉक्टर अरी ये कोई सेफ्टी पेना जो निकाल सकते हैं ब्रेन है उसे निकाले के लिए 35 30 लाग लगेंगे मेरे नाम पर एक घर है जिसे वेज कर 30 लाग रुपए मिलेंगे लेकिन बाकी के पांच तो सुनिए एक काम करते हैं आकाश वाणी में अनौंस्मेंट करवाते हैं दूरदर्शन में एक चैरिटी शो करवाते हैं वहां बात करेंगे कोई तो पैसा कर पाएगा हम चलते हैं अच्छा डॉक्टर हाँ बोलो प्रभू यह बताए मेरे बेटी का ब्रेन का चेंज ओवर कब होगा जब उसने कहा था कि स्कूल जाओंगा और फिर जाने से मना कर दिया उस दर्मयान क्या-क्या हुआ था वो बताओ डॉक्टर मेरे घर के बगल में एक बहुत बड़ी मस्जिद है जहां से पांचों वक्त नमाज पढ़ने की आवाज आती है जिससे सुनकर वो बदल जाता है हां डॉक्टर स्कूल की घंटी बजी और अचानक से बदल किया जब कभी तेज तेज आवाज आती है ना तब जीब सब बरताव करने लगता है लेकिन यह अबनॉर्मल बच्चा है जब कभी यह तेज आवाज सुनता है ब्रेन के अंदर प्रक्ट्वेशन पैदा होने लग जाती है एक ब्रेन आफ होकर दूसरा ब्रेन अन हो जाता है ऐसी दूसरी तेज आवाज सुनकर दूसरा ब्रे डाड़ी, हम यहां किया कर रहे हैं डाक्टर बदल गया है? सिस ब्रेन में जो कुछ भी स्टोर्ड़ है वो इस ब्रेन को पता नहीं है और ठीक आसे जो इसमें स्टोर्ड है वो इस ब्रências को नहीं पता डाड़ी आप कंपांग्डर से रहे हैं अरे बाप रे बाप कंपाउंडर बोला मुझे चलता हूं डॉक्टर आज़ा बैठा प्रभु भाई बच्चे का नाम क्या है अभिराम नो अभी राम अगर आप दुनिया वालों को इसके पास दो ब्रेन ये बताते हो या नहीं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन इसके दो ब्रेन है ये बात इसको बताओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बल्कि हर बार इसे ये बताओगे कि इसके दो ब्रेन है तो ये मेंटली स्ट त्रांग हो जाएगा डाड़ी मेरे टीचर मुझे डांड रहे थे कह रहे थे मेरे पास दिमाग नहीं है असा कहने वाला वह कौन होता है तेरे पास दो दिमाग है इसलिए हमने उसका दो भाग करके तेरा नाम अभी और राम रखा है मतलब यह हुआ कि तू अभी है अभी वे तेरी ऐसी कि तैसी अरे बापरे फिर ब्रेन शिफ्ट हो गया मतलब घर शिफ्ट हम कहां जा रहे है डाड़ी पहले ये पता लगाना पड़ेगा कि इस समय ये अभी है या राम ये बताओ चंद्रमा के उपर पहले कौन गया था नील आम्स्रॉंग अच्छी बात है इसका मुतलब ये राम है मुझे कुर्ता और पैजामा पसंद है क्या बात है अच्छा राम जब तू है तो तू अपनी पसंद के कपड़े पहले जब अभी है तो अभी के कपड़े पहले मुझे जीन्स पसंद है ओहो दोनों की पसंद एक जैसी हो गई रहते हैं ना वो उधर देख गंगी के तु कहां जा रहा है क्या कर रहा है कहां गुम रहा है किस बातें कर रहा है सारी बातें ब्लैक बोर्ड पे लिग है राम जब आएगा तु देख लेगा मैंने पिंकी को ऐलव यू बोला बापरे यह तो बहुत ही बड़ा फ्लर्ट बने अरे पागल, टेक्नोलोजी बढ़ गई है ना, इसलिए मैंने बोर्ड खरीद कर दिया है, राम के ब्रेन में क्या चल रहा है, वो सेल्फी खीच कर अभी को भेजेगा, और अभी के ब्रेन में क्या चल रहा है, वो सेल्फी लेकर राम को भेजेगा, अब देखना, कितना मज़ सिटी को साउंड पॉलूशन से दूर रखने के लिए पूरी दुनिया जागरूख हो रही है जिसके लिए शिविर भी लगाय जा रहे हैं और इसी सिटी में मेरा साउंड प्रूफ घर मेरे घर में मेरी माँ पूजा भी बगएर साउंड के करती हैं और मेरे पिता जी बगएर साउंड के गानों को खूब इंज्वाय करते हैं और मेरे घर की डोर बिल भी बगएर साउंड की है अगर पर जी है क्या पंडिट जी ने आपके लिए प्रसाद बिजवाए है अर फ़र्में आपके बेटी जैसा बेटा होना चाहिए ह excusesं एसा बेटा प्यसा तुने ऐह सां गुण्धा बेटा किसी के गपंड़ में होना चाहिए मेरी बहन के साथ उसने इसकी बहन की शादि करवा दी लड़की से लड़की की शादी कैसे हो सकती है माहा डालेंगे अरे प्रभा राम उठाय कि अभी उठाय उसके रोम से तो धुआ निकल रहा है कि कमरे का धुआ अगर धूब बत्ती का है तो वो राम है और अगर सिगरेट का है तो वो अभी है अरे ये क्या तुने तो इसकी मुझे निकाल दी पुरी इंडिया में मुझे सिफ नत्थुलाल की ही मशूर है डाड़ी लास्ट पंच बोलिये न एए मैंने अपने बेटे को हॉरलिक्स या बूस्ट पिला कर बड़ा नहीं किया हिम्मत का डोस दे कर बड़ा किया है यह ओके उसकी ब्रश इसकी ब्रश कुछ पल्ले पड़ा इसका साबू न लग उसका साबू न लग अब समझ में आया पर शरीर से ये दोनों एक ही है आपको ये बात कब समझ में आएगी अरे पागल है न यह बॉड़ी ही नहीं हमने रूम भी शेयर कर लिया है उसकी अलग लाइफस्टाइल मेरी अलग लाइफस्टाइल अरे यह तेरा मेरा रूम क्या होता है हां? यह क्या नाटक है तुमारा ने मुझे अपना टाइम टेबल दिया था ओफिस से फ्री होने के बाद उसे प्रवचर में जाना है फिर अभी के प्रोग्राम का क्या होगा अचेंजर चेंजर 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 राम शर रát हो गया अबने जो पर बोलेटर चेंजर आपने जो खृझें और पर बढ़थे जारे हैं अब टेजर आप ने जो खरीदे पर झी हृँ उनके भी रेट कहसे जा रहे है तुम की थे चेंजर जा आफे उटते प्रॉरकर क resurrection कि रात को साड़े नौ बजे फोन करके तुने हमको बुलाया था अरे अभी वो गुंडे इन लड़कियों को टीज करकर के बहुत परेशान कर रहे हैं क्यों भे हमारे बजट में लाख रुपए का आइफोन आएगा क्या हजार रुपए के अंदर चाहिना अज़ान वाले सेम कॉलिटी देते हैं और तुमने चाइना की लड़कियों की बेज़दी की गलती कर दी तुमने कल आजाओ देखता हूं तुमें I love China I hate China ये चाइना के सामानों की वज़ा से हमारे देश की आर्थिक स्थी खराब हो रही है बट लड़कियों की बेज़दी करना घलत बात है I will call the she team सिटीम क्या होता है मतलब नो मार्पी अरे जग्डा क्यों करना दोस्तो अहनसा पर्मो धर्मा जग्डा करने से तुम्हें क्या हासिल होगा दोस्तो क्या होगा जग्डा क्या है क्या होगा जग्डा क्या है अरे भाई इसका है रिस्टाइल से लेकर सब कुछ चैन्ज हो गया है तुम सब यहां लड़कियों को छेड़ने के लिए आए थे ना बिना छेड़े क्यों जा रहे हैं तुमने जगडा करने से मना किया था अगर एक बढ़ मैंने फाइट के लिए सोच लिया तो जब तक मैं क किसी के दुलाई नहीं करता मुझे चैन नहीं आता हमारे साथ चीटिंग करता है क्या हम बहुत खतरनाख लोग है तू बचकर नहीं जा पाएगा काट के फेग देंगे इनके साथ 2020 खेलना ही पड़ेगा छोड़ना मत किसको बड़ित वाइख जे मढ़िन साथ 2020 एूप पत्रखain sweetie कि भंद टो जाएख च थे प्रुम्ह वह थ Quाँप प्रूब हाई जाई हाई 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 वहाँ प्रह्ण वोग वोग नाँ आइ अाँ जाँ जाँ यह शह पम व अ व ई व व अ माइक्रोसॉफ्ट के जमाने में टाइप राइटर से कोई टाइपिंग करता है क्या चलो फेस टू फेस बात कर ले दे प्यारे नर्सिम्हा रेडडी जी मेरे दादा जी अजार वोट से हार गए और मेरे पिता जी एक वोट से हार गए उनका बैड लग था आज मैं इलेक्शन में खड़ा होना चाह रहा हूँ और ऐसे टाइम पर आप जो हैं कि मुझे विलन बना कर अख़बारों में बड़े-बड़े अक्षरों में आर्टिकल प्रिपेर कर रहे हैं गुंडागर्दी मेरी पहली बीवी थी बोर हो गया था उससे राजनेथी मेरी दूसरी बीवी है हासिल करना चाहता हूँ असेम्बली में शपत लेना चाहता हूँ स्रिचना लगता है इसके कानपुर में हरताल चल रहा है वाई बेटा जोड़े लोग जोड़े-अशन प्लीज आर्टिकल पदल कर लिखोंगा सेर बेटा मैमी बेटा तेरी बेटी आज बच कई नर्सिमा रेडी आगे से ऐसी गलती मत करना प्लास्टिक का धंदा करता हूं तुम्हें बहुत बड़ा विलेन बन गया जानता इसकी उमर कितनी है पूरे सौ साल अपने आर्टिकल को इस प्लास्टिक से कवर कर याद रखो मेरे भाई पृत्वी सुर्य के आगे पीछे घूमती है और पृत्वी पर इंसान वहम और डर के आगे पीछे घूमता है भारत में शेरों की जनसंक्या खत्म हो रही है यह सोचकर जनता बहुत दुखी डोंट डिस्टब लायन्स यह पूरा सिटी मेरा फॉरेस्ट है और मैं यहां का किंग हूँ आपकी बहुत बड़ी मूर्ती बिठाने का प्लान था लेकिन मेरे पिता शंकर राव जी ने आपके पिता जी कभी नाम है पैसे नहीं दिए इसलिए आपको इतने में एड़ेस्ट करना होगा एड़ेस्ट तो कर लेंगे ना अरे अरे तु क्या कर रहे तुझे पता है ना तेरा दिमाग तो खराब नहीं हुआ ना एक कुडेवली सी प्यार करेगा तु मेरी आखों से देखना यार तेरी तो यह हार्ट में लागिन हो गई है यही तुमारी बाबी है सुनिय जी डाल दू ना हाँ हाँ डाल दू एई दखका तो दू अरे बापरी है हैपी ना हाँ बेटी हम है हापी हापी नाम एपी अब तुभी है ना इंसान को बारह महीने 24 गंटे इंसान की तरा जीना चाहिए लेकिन कम से कम एक घंटा मदर टेरिषा की तरा जीना चाहिए आयाम वण अर मदर टेरिषा क्या बात है नमस्ते लेट्स गो अब क्या बोलती हो ने ना अभी सर की लवर बन सकती है ना ये गुरू है मा गुरू पिता है बाप को दूसरे नंबर पर क्यों रखा है मुझे आज तक समझ मेन ये लेकिन मैं पेले नंबर पर रहूंगा जये पितेश्वराय नमहा जये अब बाप के सिगार पिने गा टाइम हो गया सूपरभात पिताश्री और करें सिगार अब से आध़ अल। सिगार पिजे पिता जी पिना पड़ेगा पिना ही पड़ेगा उसके पिताजी की आखें तुमको दी गई है अगर तुमने अभी सिगार नहीं प्याना तो उसको लगेगा कि तुम उसके पिता का अपमान कर रहे हो फिर वो तुमको मार भी सकता है आज तक ससुराम बेड़ी सिग्रेट छुए तक नहीं इस सिगार पिला रहा है पिताजी के लिए ब्रेकफस्ट जल्दी तयार करो देना अगराजी इस सब कईसा खाना है यार और आदमी के खाने बास्ते पूरी तरकारी जल्ले भी रखो यार रहे हम प्यूर वेजिटेरियन है धरम नस्ट करवाव के का आँ अरे भाई चुप रहो और खालो पिताजी आपकी गर्ल्फ्रेंड्स आई है पिताजी मिनरल वाटर पिताजी मिलाए तो क्या पीते हैं थे खाले और आड़ अँ तरह आपको पंगला गई हो काजी हम सब्सुर दिख रहें हैं कहां खिला पिला रही हम को तो मरी गवल्फ्रेंट श्रिजना और हम्री गवल्फ्रेंट ताडिका ची आपकी आखे हर चीज को क्याप्चर कर रहे आपका टेस्ट बहुर टेस्टी है डैड़ी, रिकाहे का टेस्ट हाई राम मुझे तुम्हारा पूरा बायपिक पता है, मेरे सब फ्रेंड्शिप करोगे ना सॉरी, मैं लड़कियों से फ्रेंड्शिप नहीं करता अब अभी की शराब चुड़वा दीजिए, हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है, मेरी हेल्थ के लिए संदात्मों अरे राजा बाबू की गोविंदा की तरह कितने भेज बदल रही है, सन की कही की, अगर तुम से शादी की ना, तो सिर्फ एक घंटा घर ग्रियसी में बिताएगी हमारे घर कहा इस किया है अरे फिर्म चंब महें टीड़ के अरे अरे इसमसी अब फ्रैंग पता Personen सार्णसा इंस्टमा आइज ओड iphone, ज और आज ट्विट एल्जार, पनाग ती वारे की से यह हो, हाँ बता नौlla, है यह थे नेर बता है अब एक्स ने फास्तर स्गास, इसके फाधर जरुधी होता है। ये खिसने बोला था, किसी ने बोला था, क्या। सब्सकेति थे फिर्श होके अभी, पैसे इस सबीटे है vos से घूल तो बता जो शूछा हो है आहम, राम को ये बात पता हैं क्या जो भी मैटर होता है मैं पहले डैडी को बताता हूं पहले मैं तुझे एक इंपौर्टेंट बात बताता हूं क्या बताना चाहते हैं तूज़ा स्क्रीन की तरफ देख पिता जी बोलना मैंने आज एक बहुत बड़ा फैसला लिया है वो क्या है आपको सुनके आश्चारे होगा इस दुनिया में सौ में से नब्बे लोग शादी करके फास चुके हैं उनके जीवन का कोई उद्देश यही नहीं है और जो दस परसेंट लोग बचे उनमें से अब्दुल कलाम बन रतन टाटा बन गए वाजपेई बन गए योगी आदिधनात बन गए मैं भी उनमें से एक बनना चाहता हूं सिद्धार्थ ने घर छोड़ा तो गौतम बुद्ध बन गए नरेंद्र ने घर छोड़ा तो विवेका नंद बन गए तो मैंने यह सोचा है पिताजी मैं हिमाले पे चला जाता हूं वहां गुरुकुल इस्थापित करूंगा अपना जीवन अध्यात्म की सेवा में गुजारूंगा ब्रमचारे का पालन करते हुए सन्यासी बनुगा पिताजी आशिरवाद दीजिए विजया लक्षमी ने घर छोड़ा तो सिल्क स्मिता बन गई बन ब्रमचारी बनके जीना कोई जीना है क्या यार मेरी गल्फ्रेंड रोज एक घंटे के लिए मदर टेरेसा बन जाती है और जीवन में तीन अक्षर होते है मेरे भाई देख मेरी बात सुन तु मेरा प्यारा भाई है मैं जानता हूं तु मेरी बात मानेगा तू मेरी बात सु ब्रह्मचर का पालंकर मेरे भाई हमारे लिए अच्छा रहेगा अबे मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं तो फिर जाने देना हम उसी की बात मान लेते हैं उसकी बात मान लेते हैं आपका दिमाग खराब हो गया क्या बचपन से ही क्रिकेट मेरी जान है लेकिन वो मुझे क्रि जो खेल हारने वाले हैं उसे भी तु जीता देता है लेकिन ऐसा बहुत कम होता है अक्सर तो तु जीते हुए मैच को भी हरा देता है तुम में कुछ प्रॉब्लम तो है यू अन्फिट फॉर क्रिकेट सॉरी सर अगर मुझे क्रिकेट पसंद है तो उसे चेस पसंद है जब प्यार हुआ है तो उसे ब्रह्मचारी बनना है मैं उसका मॉडर कर दूँगा यह सब चल क्या रहा है दुनिया में अक्सर लोगों के दुश्मन बाहर होते है पर यह तो खुद का ही दुश्मन बनता जा रहा है जिसका मुझे डर लग रहा है वो अलग तरीके से सोच है और यह अलग तरीके से सोच रहा है पता नहीं दोनों की सोच कब एक होगी मेरे बाप को जो डर था वो सच हुआ आज वो ही मेरा सबसे बड़ा शक्त्र हो जब हम आखे बंद करके किसी के बारे में सोचते हैं तो जो कुछ भी हमें दिखता है वो ही हमारा फेवरेट होता आप सब आखें बंद कर लीजिए ए प्रभू मेरी बेटी ही मेरी फेवरेट है यहीं मेरी फेवरेट है तु बले ही मेरा पीछा करना छोड़ दे लेकिन जब तक मेरे सीने में जान है तुझे भगा भगा के मारूंगा येस जुनियर एंटी आर ही मेरा फेवरेट है प्रभाज मेरे फेवरेट है महिश बाबू मेरे फेवरेट है जोटा भी मेरा फेवरेट है हाई अंकल मेरा फ्यूचर दामाद ट्राइकलोजिस्ट और वेंट्रिकलर स्पेशलिस्ट मतलब यत्ता है कि अब कमाई ही कमाई होगी बेटा यू आर 99 परसेंट सेलेक्टेड गांग्राचुलेशन्स यह वाट इस एक्स्टा एलिमेंट देखिया अंकल रिटिक रॉशन की तरह मेरे भी हाथ में छह उगलिया है यू आर रिजटे येस यू रिजटे यू कि बेटा तुमारे एक्स्टा फिंगर है वाट मेरी बेटी को कोई भी एक्स्टा चीज या किसी भी चीज की कमी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए हर अंग परफेक्ट होना चाहिए अगर किसी आदमी के कोई एक्स्टा अंग है तो इसकी शादी उससे नहीं होगी हमारी डॉक्टर फैमिली ने मिलके डिसाइड किया है ना अरे बेटा ये पीने की आदत तुने मुझे क्यों लगा दी अगर आपको पीने की आदत नहीं होती तो आप मेरे क्लास के नहीं होते इसलिए मैंने आपको पीने की आदत लगाई ज पंकज नहीं रे, पंकज अब, जाल जंडा फैराते हैं कोई मुझे पॉइंट आउट करें तुम्हें उसका हैंड आउट कर देता हूँ, साउंड पोल्यूशन, बॉड़ी को निकाल तुमने शर्पत पी का जंडा नहीं फैराया है, तुमने दारूपी का जंडा फैराया है, नो टिकेट, बार्टी तिकेट की बात जार रहे थे तुम, तुम ओफिस में खुज भी दहीं सकते सब तेरी वज़ा से तु पंका जम नहीं पंका जाये, मेरा स्क्रैप है, तिदे घटिया आइडिया से मेरा सपना विखर गया, चूर चूर हो गया, अब मैं तुझे चूर चूर कर दूगा, पिताजी, कोई भी पाटी मुझे टिकेट देने से साफ बना कर रही है, और ब्र अमर्णादमे का शराप खाली नहीं जागा रहे, गगन बिहारी के शरापपी के जंटा फेहराने की वज़े से पूरी देश में हंगामा खड़ा हो गया है, जंता में आक्रोश है और उनकी मां को इस देश से बाहर निकाला जाए, अर्चिदा उसके फित्तों में आग भी इससे देश की जंता में आक्रोश फैल गया है, लोग गगन बिहारी के मुदले और उनकी पोटोस जला रहे हैं, शरापी के राश्य चंडा लहराने की वज़े से गगन बिहारी को शहर से बाहर निकाला जा रहा है, ए फिता जी, मुझे नगर बहिसकार किया जा रहा है, बस नगर बहिसकार, तुमको तो सला देश से बहिसकार कर देना चाहिए, अरे जाते जाते रात करेगा का, मिसियो पापा, अवे का है का पापा, अरे अब तो हम नाचेंगे, बगवान श्री राम भी अपने पिता जी को छोड़कर वन में चले गए थे, लेकिन मैं, अपने बाप को ने बाप को मैं छोड़ने वाल हैपी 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 लवस्टे क्या लवस्टे पर आज तो लवस्टे है ही नहीं प्यार करने मालों के लिए हर दिन लवस्टे होता है चलो दिखा देता हूँ वैसे तुम्हारी लवर है कौन हैपी कौन मैं नाम तो तुम्हारा हैपी है तुम्हें हैपी मैं रखूँगा ग्ती फ्रना theoremां घाओ तुम्हें बने लिलगे क्या of थीय internationतार यह प्रिए्ट्णॡ अगके व्ला कवा इन शुन का वस्या हूँ टो मेरेड़ ड theor प्यार तो इसलिए प्देना यह हां अपनी माँ से प्यार करता है यह बेप्स, बच्चा जन्म लेते ही सबसे पहले किसी देखता है, माँ को, तो इसलिए वो बच्चा अपनी माँ से बहुत प्यार करता है, यह लव लाइफ लॉग होता है, तो फिर यह लव अट फर्स साइट की फिजिक्स कमस्टी, तुम क्यों नहीं समझती, सॉरी, मुझे लव में बिलकुल इंटरेस नहीं है, अलो, हैपी, प्यार को जो नहीं मानता, वो इंसान नहीं होता, यह किस ने कहा था, मदर टेरेसा, और वो तुम्हारी ऐडियल है ना, नहीं दीदी, ऐसा मत करना, येस, आइम वान आर मदर टेरेसा, अच्छा, मैं वान आर प्यार करू मेशा के लिए लिख लो, हाँ, हाँ, शादी की बात अपने वाइफ के साथ फर्स नाइट पर चिटचट तो करोगे न, तब बताना हैपी, मतलब मिस यूनिवर्स ने वान आर लव किया था मेरे साथ, अच्छा, अगर तुम्हें लड़की हुई, तो अस लड़की का नाम ह हापी, मतलब मेरे नाम से रखना, क्यों जी, हापी, मतलब मैडम जी सिफ एक घंटा ही प्यार करेंगी हाँ, यस, वान आवर, और ये वान आवर लाइफ लॉंग तो हो सकता है न, एक्जाक्ली, अच्छा तो ठीक है, इस वान आवर के प्लान में स्माल सा चेंज है, वान आ क्या आरे तुम लोगों का नाटक है, हाँ, तु क्या एक घंड़ा प्यार करने की बात कर रही है, तुम लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, समझी न, बुसायाना तो कुछ भी कर देगा, तैयार है ना है पी, जादा नाटक मत कर, वरना मैं तेरे बारे में हेमा को बत कर दिया, घर में बताओंगी तो गड़बढ हो जाएगी, क्या आप कम कर सकते डॉक्टर, अरे ये हेमा, इसे घुमा कर कुछ भी कम कर सकता है, अरे परसो तो मैंने इससे ट्रंप का बुखार कम कर दिया था, हाँ, एक चैनल के लाइफ शो की, मैंने इससे आवाज बन कर द सप्राइज, साइज जीरो, इसे घुमा कर मैं कुछ भी हासिल कर सकता हूँ, कैसा रहा हमारा एड, बहुत ही अच्छा पापा, सूपर, आपने सच में बहुत अच्छा किया पापा, ये आपकी बेटी है, अरे ये मेरी बेटी नहीं है, सुनो, तू प्यार से मुझे पापा मतलब, क्या सच में तुम्हें मतलब नहीं पता है, या ऐसे ही पुछा, सच में नहीं पता मुझे, मतलब, तुम्हें हमारी हैपी से प्यार नहीं है, अच्छ, तो ये अभी नहीं किया होगा, ये भारत देश मेरी मात्र भूमी है, सारे भारतिया मेरे भाई बहन है, आई लव इंडिया उनली, नाट हैपी, हाँ, राम, इस महने की पंद्रा तारीक को, आप मोहमाया का त्याक करके सन्यासी जीवन स्विकार करेंगे, धन्यवाद, ये तो सन्यास ले रहा है, लड़का बहुत अच्छा है पापो, आपकी बेटी को समझा गया, लेकिन आपको नहीं, अरे मेरी बेटी नहीं है, ये, मूँ बन कर, तुम सच में सन्यासी बनने वाले हो, शादी नहीं होई, इसलिए वासको डिगामा ने महान भारत की खोच कर ली, अगर शादी होती तो, घर से निकलते वक्त, उनकी पत्नी बोलती, सुनिये जी, कहां जा रहे हो, किसके लिए जा रहे हो, कब आओगे, राद को क्या बनाओ, ऐसे हजारों सावाल पूछ लेती, गुस्से में आकर, वासको डिगामा अगर रुख जाते तो, वोड नॉट हैव क्रिएटेड हिस्ट्री, अरे वो तो जो हुआ सो हुआ, लेकिन मेरी हैपी कभी जूट नहीं बोलती, जरूर तुम्हारे अंदर कुछ ने कुछ खोट है, ये बहुत अच्छे वेक्ती है, अनुमान जैसे हैं, वाप भी कहीं का, तुम नीच हो, चला जा यहां से, हैपी, यहां तक मैं उसको समझ पा रहा हूँ, उसकी नजर में दुनिया के हर लड़की मा है, मामजी, ट्रम्प एक पत्नीवरता पती हैं, लेकिन वो एक रोग है, हाँ, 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 रूम बुक करने के पूरी तियारी करके आया हूँ, देख लो, पकरना जरा, हेई हेई, तुम तो सन्यासी बनने वाले थे, हेई, अबे कौन है तु, मैं तुझे नहीं दिख रहा, मैं तुझे नहीं दिख रहा, मैंने टी-शेट पहनी है लेकिन मैं टिफिन बॉक्स में बंद बॉम की तरह हूँ, अगर मुझे घुस्सा आ गया ना, तो उसे कंट्रोल करने के लिए कंट्री के आर्मी भी कम पड़ जाएगी, मर्डर करना मेरे लिए मैगी और नूडल से जादा एजी है, देखना चाहता है तु, सिक्स पैग नहीं, सिक्स ग्लास पिताओं मैं, अगर तु पीछा करेगा तो तु तुझे धंकाऊंगा, और अगर चुएगा तो तु तु जे काट डालूंगा, ओवर सबसे यही यही डर तु मेंटेन रखना, मेंटेनेंस चार्जस तो नहीं लेंगे नसु, तो चलिए एक डील करें से जब तक आप हैपी को टच नहीं करेंगे तब तक मैं भी नहीं करूंगा, मैं इसे कभी टच नहीं करूंगा, एवर, यह डिल मेरे लिए ओके है, मेरे लिए नॉट ओके, यह सिटी मेरा फॉरेस्ट है, और मैं इसका किंग हूँ, इस सिटी हमारा फॉरेस्ट है, और हम इसका किंग है यही बोला था, यह खुद जंगल में आ गया, भाई मैंने भोके शेरों को बुला लिया है, क्या बात एक अगन भाई तुमने मुझको बुलाया, तारू पीकर तुछंडा फैराता है, उसके बात पता नहीं कौन था वो, मेरे जंडा फैराते ही उसने वीडियो बनाकर फेस्बूक पर अपलोट कर दिया, मुझे और मेरी थ्री जनरेशन ड्रीम को खत्म कर दिया, और मुझे नगर बहिशकार कर दिया, उसकी वज़ा से, मेरा असेम्बली मिस हो गया, एक लियाना कैसे मारा इसे, अब जसने मेरा वीडियो निकाल कर वाइरल किया, और जो भी उसे मारेगा, मैं उसे MLA पनाऊंगा, MP बनाऊंगा, मिनिस्टर बनाऊंगा, ओपन आफ़ार! मैं प्रभाद सिंग साहू, शिक्षा मंत्री की शपत लेता हूं, मैं विंकटेश, मंत्री पद की शपत लेता हूं, मैं गीता सिंग, खाद मंत्री पद की शपत लेती हूं, मैं फाइनेंस मिनिस्टर के पद की शपत लेता हूं, आम उसको मार देंगे भाई, इस शेर को गुस्सा आया है, अब ये अपने शिकार को भगा भगा कर, तडपा तडपा कर मारेगा समाचार सुनाने वाला है आपका प्यारा अभी और समाचार सुनने वाला है हमारा प्यारा हेमा तो आज के अमों के समाचार इस प्रकार है कि प्यारे हेमा जी की वाइफ मेरे साथ यानी सब के प्यारे अभी के साथ नैन मटकका करने वाली है प्यार से मेरी वाइप से नैन मतकका। तेरे कदमों में सारी दुनिया बस मुझे यही चाहिए तेरे कदमों में सारी दुनिया बस मुझे यही चाहिए और बता तुझे क्या चाहिए कपड़े सीने की मशीन, एक आम कपेड, एक लोटा अबीडी का बंडल और एक चार पाई, उस पर बिस्तर और साथ में एक रजाई, अरे, क्या बात करें तु इससे, बाबु ने मुझसे कहा कि वो मुझे 90% डिसकाउंट दिलाएगा, अग, क्या यह, कोई ओफर देगा तो य जुक करना, तो आज का ग्यान इस प्रकार है कि आसे, अम्मा होता है, और आसे ही, आन्टी होती हैं अम्मा तो थोड़ा सिखा पाती है लेकिन आंटी सब कुछ सिखाती है मुझे हमेशा से डाउट रहा है इन लेकों को ने लड़कियों की तो तारीफ की लेकिन आन्टीओं को भूल गए आज की ये लड़कियां कल की आंटी होंगी अपसरासी दिखने वाली आंटियों को लोगों ने यहाँ पर रसोई की बाई बना दिया है घुट-घुट के जी रही घुट-घुट के जी रही है अबिचारी यह सब तुम जैसो की बज़े से बेटा मैं आल इंडिया आंटी संग की अध्यक्ष होने के नाते वादा करती हूँ कि मैं तुम्हारी शादी कर दोगा हुगी देखती हूँ कौन तुम्हें अलग करता है आप सभी आंटी लोगों को नमस्कार अब आप लोग ही इससे बोलिये कि यह लड़का मेरी पत्नी को छोड़ दे मैं वादा करता हूँ तीन जगों की जयदात पत्नी के नाम कर दूगा प्लीज बिलकुल नहीं अब इनकी शादी होकर रहेगी अभी तेरे आगे हाथ जोड यह कर ली तुम और तो में टेलेंट कमाल क्या है अबी आजा को सिर्फ एक घंडे मैं तुम मुचे समझ कैसे पाऊगी एक मन्त ट्रवल करो मेरे साथ समझ में तो ठीक है नहीं तो कट कर देना सोचती हूं टच में रहना ओ हो लेट गव लेट को मेरा प्यार मेरे करीब आ रहा था लेकिन करीब आने से पहले ही उसने सन्यास ले लिया आखिर इतनी जल्दबाजी क्या है अरे बालक तुम तो अभी सन्यासी बनने वाले हो ना और फिर उसके बाद और फिर उसके बाद कल सुबह तुम हिमाले के मानसुरोवर की गोद तक पैदल जाओगे सारी विवस्ता हो गई है इसे दे ना मैं सवाल पूछता हूँ आप उसका जवाब दीजिएगा सवाल तो कोई भी मुझसे पूछ सकता है बोलो क्या पूछना है भगवान ने आपको आखे क्यों दी देखने के लिए और मूँ क्यों बोलो बात करने के लिए इग्जाक्ली तो इसका सीधा सा अर्थ यह है कि भगवान हमें हर चीज उपियोग के लिए देते हैं बिना उपियोग के कोई चीज नहीं देते गॉट इट भगवान के कितने सारी बीवियां और कितने सारे बच्चे थे तो हम सन्यासी क्यों बने बोलो कितने प्रवचन करने वाले बाबाओं की शादियां हो चुकी है और आप लोग सन्यासी बनकर प्रमचर का पालन करने जा रहे हो ने ने मेरा कहना है छोड़िए ये सब संध्या वंदना में संध्या है और पढ़ाई में जो वेध है वेदा है वेद्शे पद्मासन जो करते हैं उस में पद्मा है लेकिन तुमारी लाइफ में क्या है? बताउ ना क्या है सिर्थ सून नया अरे यार अब देट हो जाओ दोस्तों नहीं चाहिये हमें संध्यासिरोण द्रमचर नहीं चाहिए नहीं नहीं नो अब इस मट के अंदर रहूं की नो एंट्री और मेरे ब्यार के लिए लाइन क्लियर हो गई वो मिल गया डाड़ी भाई इसी ने फेस्बूक में आपका वीडियो लोड किया था कौन सा मंत्री बनाएं कोगे भाई यही है जिसने आपको फेस्बूक पे वीडियो राला था यही है भाई यही है भाई यह लोग गलत बोगे यह आप लिए भाई भाई अरे पिताजी यह क्या कंफ्यूजन है तो पागल है और तुमसे बड़े पागल है यह सुन रही हो ना सर आइपी एड्रेस से उसको हैं मैं उसको पकड़ के रहूंगा डाड़ी कि क्या हुआ रात को वो तेरे सपने में आता है क्या मुझे तो वो दिन में भी आता है देश को सरकार देखती है और उसे तेरे डैडी देख लेंगे कल तेरे डैडी को और उसके डैडी को कैसे भी करके मैं मिलवा दूंगा हैपी मेरे जीजाजी क्लास हैं उनके सामने सब फ्लॉप हैं उन दोनों में जहगडा होगा और मेरा उससे पीछा छुट जाएगा भूख लगिया यार ब्रेकफास्स का है प्रभुदास गो टू क्राइंग रूम बेबी मेरी बेटी को यही मुझ से दूर करेगा मिस्टर सर आयम सर्जन यस सर रेंज सर्जन पता है सर तेरे दिमांग में जो प्यार का भूथ गुषा उसे अभी निकालता हू मैं अब सिर्व मुझे ही मुझे देखता जातू मेरे अलावा किसी पे नजर मत राख अब तु मेरी बेटी को भूल रहा है भूल गया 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 yes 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 slowly slowly open your eyes I like that auntie Daddy अब तु सब कुछ भूल रहा है तुषब कुछ भूल रहा है जोली ओपन ओप्टीन इलाक बादी अरे बात में यह क्यों गए अब तेरी नजार सिर्फ मुझ पर होनी चाहिए तेक रहा हो मुझे देख रहा हुआ यस यस जोली ओपन यॉर आइज आइ लव हैपी अंकल आइ लव हैपी अब ये कौन है तू तो साइकेटिस्स को भी पागल कर देगा वे अरे हेमा अरे मैं भी तो उसी की वज़ह से यहां पर अपना इलाज कर रहा हूँ डॉक्टर सासुर जी हम लोग चर्च में शादी कर लेंगे क्यों बेटा तेरा स्टेटस देख और मेरा स्टेटस देख सासुर जी आपका स्टेटस क्या है मुझे नहीं पता लेकिन मेरा मुझे पता है आइम देयर आइम यूजिंग वाटसर अंकल आप बोलो मैं इसे खतम कर दूगी यह बाते जीरो साइज हीरो इन तू इसको मारेगी बाते बात कर रहा है स्केटस की बात कर रहा है स्केटस की बैसे नहाना लास्ट पंच बोल पागल फैमिली है इनके लिए पंच वेस्ट करूँ प्रभुदास, गो टू क्राइंग रूम बेबी क्या लिखाए यूथाइकन अभीराम यह पापी यूथाइकन कैसे बन गया इट्स ओके इट्स ओके प्लीज डॉक्टर, आप कुछ भी करिया लगि मेरी बच्ची को बचा लेजी ओके-ओके, शीज ओके इमर्जन्सी है, इससे आए, इससे को शिफ्ट करो आप दोला काउंटर में जमा कर देजीए यह अपके नहीं कर सकते, मैं इससा नहीं कर सकते एट्स बात कालेजिये ब्लीज में बेटी, बेटी डॉक्टर, डॉक्टर अरे सुनिये जी, सुनिये यह लो पैसेट, स्क्रीटमेंट शुरू करो पर देखे ना खबराईये में तब तीक हो दोल पूर ज़ल्दी करें कुछ करें पीटा थीक है आप सॉरी मेडम आपने आने में देर कर दी भी पीटा अब इसके इलाज का सारा खर्च मैं देता हूं कि आप इसे बचा सकते हैं मरने के बाद कोई जिन्दा कैसे हो सकता है जब यह जिन्दा थी तो क्यों मा डाला इनसे बात क्या करना सर छोटी बच्ची थी मीडिया आ गई मैं उन्हें बताता हूं मेरी बेटी को मा डाला हॉस्पीटल को सीज करो आप बोलो तो हॉस्पीटल को गिरा देते हैं भाई जो बच्ची इस दुनिया से चली गई वो ऐसा करने से आ जाएगी क्या आज इन्होंने अपनी बच्ची खोई है इस देश में ना जाने कितने लोग है जो इलाज ना होने से अपनों को खो देते हैं तो क्या करें सर मेरे पास इसका एक सेलूशन है क्या वो दिल्ली तक पह जाते हैं वैसे ही घर, कार, टीवी, फ्रिज, एसी, फोन ये सारी चीजे जब आप कही खरीदने जाते हैं तो इनकी EMI के लिए ना जाने कितने ओफर्स हैं जिनमें जान नहीं है उनके लिए तो EMI है लेकिन जिनमें जाने उनके लिए कुछ भी नहीं है वोना चाहिए और नहीं है यह इन्शोरेंस है आपके पास एक्सपायर हो गया है तो अब मैं क्या करूँ जानने दूं हम एक इंसान को जन में लेने के लिए नौ महीने लगते हैं और जान जाने के लिए फिर्फ कुछ सेकंड्स गलत है यह एक इंसान जिंदगी और मौछ से लड़ रहा ह तो वो कॉव्मेंट हॉस्पिटल में जाए या प्राइवेट हॉस्पिटल में, इस बारे में सोचता रहता है, सारे हॉस्पिटल एक्वल होने चाहिए मजंसी में, पहले पेमेंट उसके बात ट्रीटमेंट नहीं, पहले ट्रीटमेंट उसके बात पेमेंट, अगर वो जहां गोलकुण बनाने वाले कुटब शाही राजा बड़ी नहीं है, टैक्स भरने वाला हर इन्सान बड़ा है यह माई कॉंसेप्ट अच्छा है सर, तार सपा हो यह लोग सपा है, इस बात को उस जगह पर उठाएंगे सर, मीडिया पावर यूज करेंगे आपका यह सूब है सर, यूथ आइकोन ऐसे तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्या सच में इसका इतना बड़ा कैरेक्टर है, बेटी, दामाद फिक्स हो गया, फिक्स हो गया, हाँ बेटी, अरे उस अभी राम ने सिर्फ हमें ही नहीं नहीं नचाया था, उरे होस्पिटल को मतलब की जी जाजी फिक्स, कमाद फिक्स, यह वही आदमी है भाई, यह वही आदमी है भाई, पिताजी, आपकी आँखों के कसम, उसकी आँखें बंद कर दूँगा, इस प्रेस्क्रिप्शन को तो मैंने कहीं देखा है, इस पोस्टर को मैंने कहीं देखा है, डॉक्टर, ओ, डॉक्टर ही हमारे सम्धी है, मैं आ रहा हूँ, अरे बापरे, तो वो इसका बेटा है, सम्धी जी, सम्धी जी मत बुलाओ, सिर्फ डॉक्टर बुलाओ मुझे, एक लड़का, जिसके पास करोणों की जाएदा थी, लेकिन उसके पास एक एक्स्टर फिंगर होने की वजाए से, मैंने वा रिष्टा कैंस रम्हा जी के चार सिर थे, देवी के बार हाथ थे, जब देवी देवताओं को ये हो सकता है, तो हम इंसानों में क्या बुराई है, चुप करो तुम, आप पहले पीछे मुडिये, आपने बेटे के दो नाम रखे थे, तो दो बार दहज देने की जरूरत नहीं है, एक ही बा अब ही आपकी बेटी से प्यार करता है, और राम किसी से प्यारी नहीं करता तो प्रॉब्लम में कहां से आने वाली है, राम, I love you, I love you, I love you, I love you, लोगिन को अगवों करते हैं अंकों को सामने थुरक जारो है और उसके पास दो अपत्र इसलिए एक अंभर मेरी बेटी को प्यार करता है गर सीधे तरगी से समझceptions कोशिश करो तो एक टिकेटश कैसे देख सकते हो मुझे टिकटशों मेरे ईक शो primeira ही होática इस डॉक्टर ने तो अपना फर्मान सुना कर मुझे भी परिशानी में डाल दिया है अभी और राम की ये रास लीला पता नहीं कहा अवू हेई फ्रेंड डॉक्टर की बेटी के साथ निष्टा तै कर दिया कितना दहज मिल रहा है इंगेजमेंट फिक्स कर दिया ना क्या कहा उसे भी प्यार हो गया है तुझे शॉक अब लगा है हम लोग तो कल से ही शॉक में है मेरी बीवी को एक सो पांच डिगरी फीवर है बुलाओ, बुलाओ, हे राम, राम को बुलाईए, बुलाईए ना उसे किसे बुलाओ, वो कोई पडोस में थोड़ी रहता है फिर वो तुमारे शरीर में है हे राम, बाहरा ना, बाहरा, बोलाना बाहरा हेलो, इस प्रोजेक्टर ओपरेटर स्पेकिंग, तेरी रील बदल कर उसकी रील डालूंगा तो आएगा पिटा जी प्यारे बेटे, अब मुझे बताओगे, वो लड़की कौन थी शर्मो हया कि ये मुस्कराहट भूल कर मुझे बता, वो लड़की कौन है उसका नाम आश्यरया है आश्यरया, नाम में ही आश्यरय है, कैरेक्टर और भी आश्यरय है, कारेशु योगी, करनेशु दक्षा, रूपेज अकृष्णा, समेतु रामा, आपके अंदर मुझे भगवान नजर आ रहे है, मुझे विवेकानन जी नजर आ रहे है, स्वामी, मुझे तो ये पकोड़ नजर आ रहे है, बाबरे, क्या रहे, टेंथ क्लास में मैंने तुझे आई लवी बोला था, तुने जवाब दिया, I love my India, मैंने सोचा तो सुधर जाएगा तेरा इंतिजार किया, इंटर में, विंटर सीजन में मैंने प्रपोस किया, तो तुने ही कहा दुनिया की सारी मैंने तेरी मज़े समीकार हो गए, हाँ, और कुछ है क्या तुझे बताना, मैं आपसे हाथ जोड़ता हूं, तुमारो बिल कंटिनू थे क्लास, मामी, बेटा उस लड़की को कभी भी मत छोड़ना, ऐसे पपु लोगी हमारे फैमिली में मैं बैच होते हैं, वो लड़की हम मुझे किस करती रहती थी, और ये बात मैं बर्दाश नहीं कर भा रहा था, इसलिए मैंने सन्यास लेने का फैसला किया, विजय एक आदशी को आप सन्यास लेने बाले हैं, बहुत खुशी की बात है, ममी, मीरा राम ब्रहमचारी बनने जा रहा है, वीटा, शादी के बाद ब्रहमचारी बनना ही है ना, अभी कुछ भी मत कहो तो मुझसे, बाद में देख लेते हैं, मैडम, इसका बाप नहीं है ना, लाड से पाला है, आप हमेशा बोलती है, बाप नहीं है, बाप नहीं है, गलत है, सोसाइटी वाले क्या सोचेंगे मैडम, तुमें इस ज्रॉंग बिना बाप की बेटी तुझे क्यूं चाहिए, उसकी शेहर में बीया फैक्टरी है, अगर दस रुपए खर्च करोगे, तो सौ रुपए आएंगे, सच कह रहा है, तुम और यहाँ, मेरा बुखार ठीक हो गया, लेकिन उस अभी का प्यार, ची, उसे अभी भूलने में ही भलाई है, ये रिष्टा फिक्स, पिताजी ये बात आप अभी को भी बता दीजे, अभी को बताने के लिए फ्लाइट पकड़ कर अमेरिका जाना होगा क्या, या शिप से श्री लंका जाना है, वो तो तेरे अंदर ही है, वो होगा जब आउट, तो तू होगा इन, स्टार्ट डी टी एस उस राम ने आपको अपनी घटिया लव स्चोरी बताई या नहीं? पहले तू ये बता कि किसकी है घटिया लव स्टोरी, वोस्ट लव स्टोरी तो तेरी है, ज़रा याद कर अपने ससुर की शकल, प्यार से बोलना तो दूर कभी मुस्कुराता भी नहीं, हमेशा बीमार ही लगता है, एक नंबर का फंदेबाज है वो, हमेशा लोगों की टां अबर की फिल्म उहां से निकाल दे और आश्चर्या की फिल्म को लगा दे, डाडी, मेरा दिल को इसिनेमा थियाटर नहीं है, जो हर वीक लड़कियां बदलता रहे, अपने प्यार को कैसे पाना है, ये अभी अच्छी तरह से जानता है, उससे तो मैं बताऊंगा, आज ब्लू है पानी, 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 पानी यह तुम्हारी गल्फ्रेंड नहीं है, यह तुम्हारी भाई की गल्फ्रेंड है, हैपी तुम्हारी गल्फ्रेंड है, जो काम करने आय थे, वो करते हैं, चलो, यह कौन है, दरासल इसने भी सन्यास लेने का फैसला किया है, इसलिही मेरे साथ है, यह क्या राम, हमारी फेक अरे राम को तो वेद, पुरान, सन्यासी पसंद है ना, हाँ, और इसके दैट को बच्चे, बच्चिया, फैमली, प्यार, ये सब पसंद है, तो इसलिए फेक लव स्टोरी इसने सुनाई, और इसके दैट मान गए, क्यो राम सही कहा ना, राम ने मस्द प्लान किया है, हाँ, म मुझे एक NRI मिल गया है, तो शादी कैंसल कर दो, फिर उसके बाद, अशर्या ने मेरे साथ धोका किया है, इसलिए मैं इनके साथ जा रहा हूं, पिता जी, क्यो राम, यही प्लान है न, या, अबे तेरी तो राम, अगर तो बक्ती चैनल से ऐसा प्लान बना सकता है, मैं तो मैं तीवी से हूं, मेरा प्लान देखना, बाया अशर्या, नाइस तू मीट यू, उस सन्यासी को तुम मैं बताता हूं, यादी, बीयर फेक्ट्री वाली का क्या हूआ, मैं यहां पने बच्चों की एक शांदार कर्केट टीम बनाने की कोशिच कर रहा हूं, और वहां सन्या आपको वंडे ट्रेवल चाहिए, डे नाइ ट्रेवल चाहिए, सेवन डेस चाहिए, कौन सा चाहिए, बताइए, कोई बात नी ब्रो, मैं भी एक आदमी से इंस्पायर हूं, उसी की तरह मैं अपनी जिंदगी में सब चोड़के सन्यास लेना चाहता हूं, पच्चिस साल की अबर में, किसी हसीना की बजाय तुम सन्यास की बात कर रहे हो, यही तो डाइवर्जन है, उसे डाइवर्ट करके प्यार में भसा के ललकी के साथ भेज देंगे, चमक चमक चाह, शुत्री ट्रेवल्स, कावेरी ट्रेवल्स, रमायय ट्रेवल्स, इधर देखो जरा, इधर पैसेंजर को नहीं यह बताओ, अब जरा पैसे की बात कर ले हम, हाँ, हाँ, मामा, जल्दी फोन उठाओ, बात करनी है, अरे यह क्या, इतनी सारी लड़कियों को लेकर, वो अंदर जा रहा है, क्या कहा लड़किया, जरा उस छमक चमक ट्रावल्स का नंबर तो भेज, मैं घ्रवेजार उससे मिल लेता हूँ, मामा छी, शे, हा단 प्लान किया है, मुझे यहां से निकलना पड़े है। लड़कियों ने आज इज़त रख ली। छमक छमक ट्रवल्स की प्यारी लड़कियां। अरे मैं अपना जिसम बेचती हो, आत्मा नहीं। लड़का तो भगवान है। अज के बाद मैं भीक मांगूँगी लेकि ऐसा काम नहीं करूँगी। वो लड़का सच में भगवान है। अच्छा लड़का है वो अच्छा लड़का तो साफशात रॉम है। यह तो बहुत अच्छा लड़का है। सब लड़कियों को बदलकर तुमने मुझे अकेला ट्रेवल बना दिया है। बदमाश कहीं के। अब मेरा क्या होगा। हे गूगल मैप, ब्रह्मचारी मट का लोकेशन बताईये। तरह जाना है। और विए। सब करनार कहा? डिलिवरी में डाइनासवर की तरहा गुच रहा है। मेरी दूसरी पत्नी को मुझसे दूर क्यूं किया तोन्हे। दूसरी पत्नी कौन है? गुंडग तिमेरी पहली पत्नी थी… राजनिती मेरी दूसरी पत्नी, दूसरी पत्ने को दूर क्यों किया, है, लगता है तू मेंटल हॉस्पिटल से भागा है, अभी, सुन, जरा एक मिनट होल करना, क्या हुआ फ्रेंड, बाइ, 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 चलता हो, चला बता, आखिर तेरी प्रॉब्लम क्या है, अपने याड़ी के साथ क्या करेगा, याड़ी, वोटसे पर लुकेशन भेजा है, अपने पिता को बचा सकता है, तो बचा लिए, पुराना पुल, जहां पर शिव का तांडव होता है, वहां पर तेरे बाप की आज बली चड़ने वाली है, हुआ थाराना पुल, मुपर दोच खने ज़रोहने साथ को're gonna. वोश भुष लाजिवा आपुए खादर अब ही यहां पर क्यों आया है मार डाल उसके डैडी को साथ में उससे भी यह भगवान यहां पर यह सब होता है अभी इतना गिर जाएका मैंने सोचा नहीं था ए सुन क्या हुआ भाई यह पूजा काफी वाइलेंट है भाई कि मैं चलता हूं भाई ए रुक तेरे पिता को मार रहे हैं और तो यह से जाने की बात कर रहा है पिज़ए पिता जी को हां तेरे पिता को तो पिता जीची को यह पिताजी अब लगा है पापा, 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 पापा यहलों हाँ सब्सक्रद पाप के लिए का देखे लो रहा है कि profits कांस आंlet देखना पापा कुछ मारा है इन्होंने इन्होंने ही मारा है देख कितना पून निकल रहा है इस ने अंही आई मारा है। लुक्त Rights अभनी छोड़ेगा नहीं तुम्हेर इससे भागना नहीं चाहिए वो भात इस ही का ना That means I am the greatest son of the world. वोन्रक अगर तुझे कोई प्रोब्लम है तो अपने डैडी को बता आँ मैं तेरा डैडी नहीं तेरा फ्रेंड हूँ अगर तु ऐसे रोएगा तो क्या तेरा ये फ्रेंड्स है पाएगा अबी देखना पावगों कितना मार रहे हैं सब हॉच्छ अभूहगों कहुछ लियुक उप्रेंड प्रेंड साल करते हैं 1 1 2 2 2 2 2 1 2 3 2 2 2 2 1 2 1 2 2 3 2 2 2 1 2 3 2 3 3 4 1 1 22 2 3 2 3. वेड़ रुरुण झाओ पाओ इद जो पिरे प्रेंब है, जो जो पर गड़ुण को तो एगे जोकिन जोले प्रेंटार प्रेंटार प्रेंदाली मुझ जो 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 एटारुण है मेरे फ्रेंड को तुमने मारा, आना, अरे मारा, बेटा, आहा, जिन्दा है ये, देख भाई, आदमी चाहे जितना खतरनाक हो, उससे पंगाई, लेकिन कभी भी मेरे बेचे से पंगा मत लेता है, क्योंकि उसकी निगाहों में, उसका बाप ही उसके लिए, उसका हीरो है, फ्रेंड, लास्ट पंज सुपब था, चल तो लोगे ना, चल लूँगा, आज आओ फ्रेंड, ये इधर क्या कर रहा है, ये प्यार व्याजा, का चक्कर छोड़कर कहीं सन्यासी तो नहीं बनने जा रहा है ना, अभी, तो ये है अभी की गल्फ्रेंड, नमस्कार, तुम नमस्कार कर रहे हो, तुम ठीक तो हो ना, आज कौन सा दिन है पता है तुम्हे, आज का दिन, विक्रम सवुवत के अनुसार बर्ष्या अरे तु दक्षिनायन, श्रमण मास की सब्तमी, स्वाती नक्षत रहे है आज, आज का दिन तो बहुत अच्छा है, बहुत बदलाव आगया तुम्हे, शिर्ट पराबर पहनी है, बटन भी सारे लगे हुए है, हैर स्टाइल भी चेंज कर दी, मस्त रहने वाला लड़का आज, देख ये कहां लेके जारी है मुझे हर बर्थडे पर एक कॉसली कार या एक कॉसली सेल फोन मांगती थी, लेकिन इस बर्थडे पर इसने मुझसे क्या मांगा पता है डैडी, अपने हॉस्पिटल में अगर किसी के बेटी हुई, तो ट्रीटमेंट फ्री, नो बिल, ये गिफ्ट मांगा इसने, और वो मैंने दे दिया, हैपी, आर यू हैपी, आर यू हैपी, मेरे अंदर आए हुए इस बदलाव के पीछे, एक इनसान है, वो मेरी इंस्पिर और वो इनसान है, नहीं तू, अभी राम, हाई, इनसान की जिन्दगी, रंगी नोट नहीं है, वो अन्मोल होती है, इसलिए हम हॉस्पिटल में एमाई पेमेंट आप्शन लॉंच कर रही हैं, I love you, राम. ऐसा लग रहा है, मैं आज ही के दिन पैदा हुई हूँ, मेरा खयाल रखोगे न? पूरी जिन्दे की मुझे प्यार करो के न? एक मिनिट बेटी, उसके लाइब में उलिए एक लड़की है, अब ऐसी बाते मत करो ना, पापा? अगर भगवान भी आकर मुझे ये बोले न, तब भी इन पर से मेरा भरोसा नहीं टूटेगा. He's my soulmate. अगर लड़की ने ठान लिया, तो कोई भी इनसान उसे रोक नहीं सकता. सुनिए, चूस. ये इस वक्त अभी है कि राम है? अरे, इसका कैसे पता लगाया जाए? जैक डूर से, इसका मतलब कि तु राम है. क्यो रहे? बीयर फैक्टरी का ओनर बता कर, आश्चर्या की कहानी मुझे सुना कर, तु ने मुझे अच्छी तरा से बेवकूफ बनाया. ए, दिल से कह रहा हूं तुससे, हमने चुना है हैपी को, और मेरी बहु बनेगी तो हैपी ही. उससे शादी मतलब मैं हैपी. इसलिए, पिता जी, मैं भी हैपी से प्यार करने लगा हूं. शायद मैं घलत कर रहा हूं, क्योंकि अभी जिससे प्यार करता है, मैं भी उससे प्यार करने लगा हूं. हम दुनों को एकी लड़की से प्यार नहीं करना चाहिए, पिता जी. तुम दोनों दो हो ये किसने कहा दुनिया में इतनी सारी लड़कियां है अभी ने जिस लड़की से प्यार किया है तू भी उसी लड़की से प्यार क्यों नहीं कर लेता भले ही तेरे पास दो ब्रेन है पर इस शरीर में दिल तो एक ही है न फर्स टाइम तुम्हारी ये सोच मुझे बहुत अच्छी लग रही है मुझे बहुत खुशी हो रही है बहुत अच्छा लग रहा है बेटा इस वक्त तेरे दिल में जो बात है उसे अभी के ब्रेन में डाल देनी चाहिए प्रभा ये बताओ, वो आ गया क्या? हाँ, हाँ, आ गया क्यों, ट्विटर की खोश किस ने की? राम गोपाल वर्मा तेरे बड़े भाई राम ने क्या किया ये पता है? तुम्हार पास दो ब्रेन से फिर भी मैंने एक्सेप्ट किया लेकिन ट्याड़ी एक्सेप्ट करेंगी कि नहीं पता नहीं मैंने तुम्हारे डेड़ी को मना लिया है मतलब? कल हमारी इंगेजमेंट है लेकिन कैसे मना लिया? हिट्नोटाइज येस! नमस्कार, बैठिए आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप शादी के लिए इतनी जल्दी तैयार हो जाएंगे ये तुम मैंने कभी सोचा ही नहीं था अभी तक मैं तैयार नहीं हूँ जपरदस्ति हां करवाईए यही तो सच है कॉंग्रेचुलेशन्स दॉक्टर टॉप टन ब्रेंज सेर्जंस में आप नंबर वन सिलेक्ट हो चुके है कॉंग्रेचुलेशन्स क्या बल कॉंग्रेचुलेशन्स प्रेतुर जी कैसे है मुझे यहां देखके शॉक्ड हो गय क्या अल्रेडी मेरे और आपकी बेटी के बीच बहुत कुछ होने वाला है वैसे आपने मेरे स्टेटिस की वज़ए से शादी के लिए मना कर दिया था ना लेकिन अब मेरी बात ज्यान से सुनो तेरी बेटी का रेप करके उसका वीडियो बनाके यूट्यूब पे अपलोड कर दूँगा अपलोड यूट्यूब समझ तो गय ही होंगे ना मुझसे इस तरहा करवाई थी इसने मेरी बेटी की जिंदगी के बारे में कोई भी यी बात ना जान पाए इसलिए मैंने मेने शादी के लिए हां की थी कॉलेज में गुंडशी के इसने प्रियंग करूवाय इस lettuce मैं आप ही सोच के बताई कि आप क्या करते सार मार डालता तो अभी को मार डालते हैं सेर हाँ मैं आपके बेटे से उसकी शादी किरवाऊंगा जो शराब पीकर बड़ों की बेज़त्ति करे उस अभी से नहीं बलकि राम से इंसान अपने अंदर कैसे बदलाव ला सकता है ये बात राम ही अभी को समझा सकता है और कोई नहीं एक लड़के को कैसे और क्या करना चाहिए इसका बेस्ट एक्जमपल इसके अंदर का राम ही है तो बेटी राम को दूँगा अभी को नहीं दूँगा बहला ऐसा कैसे हो सकता है अभी और राम दोनों अलग-अलग नहीं है ना अलग कर देंगे जब यह छोटा था तो मैंने आपको कहा था ना कि 35 लाग रुपए लगेंगे तब आपने मेरी बात नहीं मानी लेकिन अब मैं अपनी बेटी की खुशी के लिए 35 करोड तक खर्च करने को तैयार हूं राम पॉजिटिव है अभी नेगटिव है अभी का ब्रेंड निकाल दूँगा आप उसे निकालनी की नहीं बलकि मारनी की बात कर रहें तो फिर आप ऐसा ही समझ लीजिए अभी के दिमाग का कोई फायदा है क्या बताईए यह हमारे होस्पिटल में काम करती है एक कंपाउ वाइफ को वो वर्ल्ड टूर ले जा सकता है उसके पतले अगर अभी हुआ तो वो शेयर आटो में ही घुमाएगा सर अगर आपका बेटा अभी राम है तो मैं अपनी बेटी नहीं दूँगा अगर सिर्फ राम है तो मुझे मंजूर है अभी को मैंने पाला है वो ऐसा नही किसे देखिए तरी बेटी का रेइप करके उसका वीडियो बना के यूट्यूब पे अप्लोड कर दो अप्लोड यूट्यूब मेरा सिर्फ एक ही बेटा है जिसका नाम है राम मुहूरत निकलवाकर हमें खबर कर दीचेगा डैटी बेटी मुझे अभी बेलकुल पसंद नहीं सिर्फ राम पसंद है अगर जिंदगी में खुशाली चाहिए तो सिर्फ राम से ही शादी करना वही खुश रखेगा राम अब को पसंद है तुमारी शादी उससे ही होगी चलो काफी देर से पी रहा है तुमारी अपने बेटे राम की शादी का इंतजाम करना है मुझे जाना होगा एही राम तुने मेरे साथ ऐसा किया मुझे यकीन नहीं हो रहा है क्यूं किया ये सब किसी और के सामने किया होता तो मुझे कोई दुखना होता और तु तु मेरा अपना भाई है ना तो ऐसा क्यूं किया आज मैं टूट गया हो राम क्यूं सासूर जी के साथ ये नाटक क्यों किया तू नहीं तू मतलब हॉस्पिटल पे तू एवरीधिंग इस फियर इन लव और वार बता अभी को क्यों मारना चाहता है तू अभी को क्यों मारना चाहता है बता बोलता क्यों नहीं क्योंकि मैं उसे पसंद नहीं करता हूँ वो मुझे जरा भी पसंद नहीं है बचपन से ही मैं उसे नहीं पसंद करता स्टेट में फरस्ट आने के लिए मैंने कितनी मेहनत की थी पांच एक्जाम्स मैंने पास किये, सब में मैंने सौ में से सौ लाए, लेकिन, लेकिन एक एक्जाम उसने दिया, जिसमें मुझे 34 नमर मिले, स्रेट में फरस्ट आना मेरा सपना था, लेकिन उसने मेरा सपना तोड़ दिया, इंटर्मेडियेट के टॉप टेन रैंक में मैं भी एक रैंक पाना चाहता था आप तो जानते हैं न मुझे कौन सी रैंक मिले मेरा ये सपना भी उसकी वज़ा से चूर चूर हो गया मुझे रोना आता था लेकिन मैं अपना दर्द किसे बताता हूँ वो वो मेरी लाइफ में ना है इसके लिए मैंने कितनी कोशिश एकी हर शनिवार मैं मंदिर जाने को सोचता था लेकिन वो मुझे लड़कियों के भीच पब ले जाता था मुझे सिग्रेट डारुवालों से बिलकुल नफ्रत है लेकिन वो मुझे मुझे उसे चान से मार देने कामन करता है और वो है कि वो यह समसे रोज करवाता है और इन सब के पीजे आपकी गलती है आपने उसे कभी मना ही नहीं किया वो तो मुझे गंदी गलियों में भी ले गया मैं तो एक बड़ाद्बी बनना चाहता था सबका बाला करना चाहता था सबको रोजगार देना चाहता था लेकिन उसने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा मैं चाहता था मेरी कंपनी का पूरी दुनिया में नाम हो, हसारों लाखों लोग उसमें काम करें, लोग मेरी कंपनी के शेर्स खरीदें, मेरी भी कंपनी के शेर्स बिकें, मैं तो शेर ब्रोकर बनके रह गया, शेर ब्रोकर, ये भगवान, सब के किस्मत यहां लिखते हैं, ल एक रीजन बताईए जिससे मैं अभी को प्यार करूँ वो मेरे अंदर वाइरिस की तरह है और मैं हमेशा उसका एक्स्ट्रा लगेज उठाता रहता हूँ वो स्क्रैप है पापा इसलिए उसका मरना सही होगा ये गलती आपकी है सिर्फ आपकी बच्पन में ही आपको वो चाहिए कि मैं डिसाइट करना चाहिए था दोनों को रखने के बारे में सोच कि आपने गलती कर दी अभी भी निर्णा आपका ही है आपको मैं चाहिए या फिर आभी चाहिए मुझे जिन्दा रहना या फिर आभी को जिन्दा रहना कितना भी बोलिए, अभी राम हेक नहीं हो सकते, वो अलग है, मैं अलग हूँ, और आम कभी भी, एक साथ मिलके नहीं रह सकते, अब निर्णाय आपके हाथों में है, पी बेटा, क्या डैडी, मरने से पहले आखरी च्छा पूरी कर रहे हैं क्या, 25 साल से वो मेरी वज़े से तकलीफिस है रहा है, वो बहुत ग्रेट है डैडी, वो बहुत कुछ हासिल करना चाहता था, वो साइंटिस्ट है डैडी, लेकिन मैं स्क्रैप हूँ डैडी, सिर्फ स् मेरी वज़ा से राम की लाइफ खराब हो गई, मुझे मार ही देना चाहिए, मेरा इस दुनिया में कोई काम नहीं है, कोई काम नहीं डैडी, शैद बात में मुझे कभी मोका ना मिले, मुझे आज आपकी गोद में सर किसोन है डैडी मैं जीना चाहता हूँ डैडी, मैं जीना चाहता था डैडी, ये बात आप राम को मत बताना, वो बरदास्ट नहीं कर पाएगा, बहुत दुख होगा उसे, हललुईया, समस्ती इश्वर की महिमा छत्र चाया में मेरे इश्व के सामने हाजिर है, आमिन, आप इस शादी के लिए राजी हैं? हाँ, राजी है, लेकिन मैं राजी नहीं हूँ, आपके दामाद ने मेरे असेंबली में जाने के ड्रीम का एबॉर्शन कर दिया, मुझे नगर बहिश्कार कर दिया गया, सो, रेटन गिफ्ट तो बनता है ना, हाँ? अरे भापरे, यहाँ, अरे भापरे, यह क्या होगा? खूट निकल रहे है? पर कैसे है यहाँ? सिटी में चेहरा दिखाऊंगा, तो अरेस्ट कर लेंगे, इसलिए यह मास्क लगा कर घूम रहा हूँ, अरे तामाद जी, कुछ तो कीजिए, है, मेरी फैमली को अगर हाथ लगाए रहाँ, आई विल कंपलें तो दा कंट्रोल रूम, हाँ? वेवेवेवेवेवेवेवेवे क्या बोलावे, कंट्रोल रूम बोल रहा है, इसी पप्पु के बारे में भेग रहते हैं, यह इसा मारता हूँ, वह मैं नहीं हूँ, वह अभी है, मेरा भाई, वह मेरी ताकत है, वह मेरे लिए सब कुछ है, मैंने आप से पूछा था ना कि उसके जीने के लिए एक वज़ा पताईए, एक नहीं सौ वज़े है, अभी की शरारत मुझे पसंद है, लेकिन राम जो काम करता है, वो मुझे पसंद है, अगर तुम राम हो तो राम, और अगर अभी हो तो अभी, पर मैं तुम्हारे बगैर जी नहीं सकती, मैं तुम से प्यार करती हूँ, मुझे कोई फर मुझे समझा गया पापा अभी के बिना राम कुछ नहीं और राम के बिना अभी कुछ नहीं राम ग्रेट है तो अभी भी ग्रेट है नहीं तो राम भी कुछ नहीं अभी इस इक्वल टू राम उसकी वज़ा से मेरा करियर खराब हो गया तो मेरी वज़ा से उसका भी करियर खराब हुआ है पिता जी मेरी वज़ा से आपकी जान को खत्रा हुआ और उसकी वज़ा से आज हम दोनों जिन्ता है वो भला किसी की जान क्यूं लेगा अगर अभी राम मिल गएना तो मुझे मेरा प्यार मिल जाएगा अगर अभी राम मिल गएना तो मेरे माबाप भी खुश रहेंगे और हाँ पापा वो यहाँ नहीं पता चलता लेकिन यहाँ जरूर पता चलता है मुझे माफ कर दीजे मुझे सब समझ आगया है कि हमारा अभी कैसा है अंकल को भी समझ में आ जाएगा इसलिए मैंने उसे फोन करके बुला लिया अरे पापरे तुमने बुला लिया उसे हाँ अंकल सच में फिर अभी को रहना चाहिए की नहीं वो डी सीजन आपका होगा अभी को रहना चाहिए अभी को रहना चाहिए ए ए ए बुकमाई शो पे मैंने टिकेट बुक ने किया तोमारी इस फैमिली फिल्म को देखने के लिए असलिए अभी कौन है यहां रहता है वो म्यूजिक बजाएंगे तो फटाक से अजाएगा वो यहां अईसा क्या, मैं खुद एर रैमन का फैन हूँ, म्यूजिक बजाता, बसा गैंग पाह तो मेरा तमाद आगया, तेप अटके कर तक मेरा यह झातार है कलास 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 पड़ सुआ कलास तद्द्ग पाया तरस पाल पाई मॉप्या अगा गल cioè झाल झाल